हेलो एवरीवन, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो डियर स्टूडेंट, आज हम बताएंगे क्लास एट का हिस्टोरी यानी इतिहास है, चैप्टर टू, भारत में अंग्रेजी राज्य की स्थापना। इसका जो है इस चैप्टर का अभ्यास है, इस वीडियो में हम बताएंगे। तो चलिए देख लेते हैं इसका जो है अभ्यास में यानी कौन कौन से प्रश्न पूछ रहा है। तो ये रहा अभ्यास कर रहे हैं, आइए फिर से याद करें, आइए फिर से याद करें। पहला है रिक्त स्थानों को भरे, रिक्त स्थानों को क्या करना है, भरना है। तो क में कर रहा है भारत और यूरोप के बीच स्थल मार्ग से होने वाले व्यापार में डैश डैश की महत्वपूर्ण भूमिका थी। तो इसमें हम लिखेंगे अरब सौदागर, ठीक है, यहाँ पे लिखेंगे अरब सौदागर, अरब सौदागर, ठीक है। उसके बाद से कह रहा है दूसरा में कंपनी द्वारा खरीदा गया माल, कंपनी द्वारा खरीदा गया माल फैक्ट्री में रखा जाता है। यहाँ पे लिखेंगे फैक्ट्री, फैक्ट्री, ठीक है। उसके बाद से कह रहा है एक के बाद एक कड़ी लड़ाइयों ने मराठों को, मराठों को कमजोर कर दिया, यानी कि यहाँ पे लिखा गया कमजोर। उसके बाद से घ नंबर में कह रहा है जहां पे लिखेंगे, चलिए यहाँ पे लिख देते हैं सुजाऊ दौला, ठीक है, और शाह आलम, आलम ने अंग्रेजों के साथ सबसे पहले सहायक संधि को स्वीकार किया। और अंग में कर रहे हैं अंग्रेज, यहाँ पे लिखेंगे अंग्रेजों, अंग्रेजों ने विलयन नीति, नीति का अनुसरण किया। तो चलिए आगे देख लेते हैं। आगे कह रहा है दूसरा में, दूसरा में सही और गलत बताइए, सही और गलत को बताना है, कौन सही और कौन गलत है। कौन में कह रहा है यूरोप के व्यापारी भारत में अपना माल बेचने और बदलने में यहाँ से सोना चांदी लेने आए थे। तो यूरोप व्यापारी क्या थे, जो है अपना सामान देते थे और भारत से अपने से सोना चांदी लेते थे। तो यहाँ पे है गलत।
ख में ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत में व्यापार करने का एकाधिकार मिल गया, ये जो है सही है, यहाँ पे सही है। भारतीय कह रहा है भारतीय राज्य एकता के अभाव में एक एक कर अंग्रेजी शासक के अधीन होते चले गए, यहाँ पे भी है सही है। कर मुक्त व्यापार से बंगाल के राजस्व का काफी नुकसान हो रहा था, तो यहाँ पे भी सही, ठीक है। अंग में कर रहे कंपनी की सेना की जीत हुई, कंपनी की सेना की जीत हुई क्योंकि उनके पास भारतीय सेनाओं से बेहतर तोपें और बंदूकें थी, तो यहाँ पे जो है सही होगा, ठीक है। अब आगे देख लेते हैं, कह रहा है आइए विचार करें, आइए विचार करें, ये जो प्रश्न है इसका उत्तर आपको लिखना है। तो प्रश्न कह रहा है यूरोप की व्यापारिक कंपनियों ने क्यों भारत के राजनीतिक मामले में हस्तक्षेप करना शुरू किया? तो इसका उत्तर आप लोग इस प्रकार लिखेंगे। तो इसका उत्तर ये रहा, यूरोप की व्यापारिक कंपनियों का मुख्य उद्देश्य व्यापार में अधिक से अधिक लाभ कमाना था। करों से छूट प्राप्त करने के लिए और राज्य में व्यापार करने के लिए एकाधिकार प्राप्त करने के लिए उन्हों, उन्हें राजनीतिक क्षेत्र से ही ये सुविधाएं मिल सकती थी। अतः उन्होंने अपने लिए अधिक सुविधाएं पाने के क्रम में राजनीतिक अनु अनुकंपा प्राप्त करने की कोशिश की। भारतीय राज्य एक दूसरे से लड़ने के लिए उन्होंने भारत के राजनीतिक मामलों में हस्तक्षेप करना शुरू कर दिया। तो चलिए आगे देख लेते हैं, अगला जो है प्रश्न क्या कर रहा है। अगला कर रहा है अंग्रेज बंगाल पर क्यों अधिकार करना चाहते थे? अंग्रेज बंगाल पर क्यों अधिकार करना चाहते थे? तो इसका उत्तर यहाँ पे है। देखिए यहाँ पे कह रहा है बंगाल एक बड़ा और धनी प्रांत था, इसमें आधुनिक बिहार और उड़ीसा भी शामिल थे। अधिक से अधिक मुनाफा प्राप्त करने के लिए बंगाल पर राजनीतिक अधिकार प्राप्त करना अंग्रेजों के लिए जरूरी हो गया था। इन्हीं व्यापारिक इन्हीं व्यापारिक कारणों से अंग्रेज बंगाल पर अधिकार करना शुरू कर दिया। तो ये रहा। उसके बाद से आगे देखते हैं।
क्यों और किन परिस्थितियों में भारतीय शासकों ने सहायक संधि की शर्तों को स्वीकार कर लिया, स्वीकार किया? तो इसका जो है आप लोग इस प्रकार लिखिएगा। देखिए क्वेश्चन थोड़ा सा जो है इसका उत्तर लंबा हो गया है। 1707 ईस्वी में अंग्रेज औरंगजेब औरंगजेब की मृत्यु के बाद कई नई स्वतंत्र क्षेत्रीय राज्य का उदय हुआ था। इसमें आपसी तालमेल का अभाव था। हर राज्य एक दूसरे के इलाके हड़प कर अपने राज्य का विस्तार करना चाहते थे। इनमें एकता के अभाव की स्थिति को देखकर अंग्रेज अंग्रेज उन्हें अपनी आधुनिक सैन्य सहायता देना चाहते थे, ठीक है, ताकि वे अपने पड़ोसी राज्य से लड़कर आसानी से जीत सके। इसमें अंग्रेजों का निजी स्वार्थ था स्वार्थ था ही। भारतीय शासक भी इसमें अपना लाभ देख रहे थे कि इन्हें उन्हें राज्य क्षेत्र का विस्तार होगा। साथ ही जो शासक या राज्य अंग्रेजों के व्यापार लाभ के रास्ते में बाधा खड़ी करता था, अतः हर परिस्थिति हर परिस्थिति में भारतीय शासक को अंग्रेजों की सहायता सहायता संधि की शर्तों को स्वीकार करना ही पड़ा था। उसके बाद से देखिए आगे कह रहा है चौथा नंबर, पलासी और बक्सर के युद्धों में आप किसे निर्णय निर्णायक मानते हैं और क्यों? इसका जो है आप लोग खुद से बना लीजिएगा। तो फिर मिलता है अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहे। Thank you for watching my video.